हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। ये वो वीडियो है जिसका आपको इंतजार था 17.5 का पब्लिक स्टेबल वर्जन जो एप्पल ने रिलीज किया था उसका रिव्यू वीडियो है। मैं कुछ दिन के बाद बना रहा हूँ। ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ ये बना रहा हूँ थर्सडे को, और ये update कब आई थी? ये update आई थी मंडे रात को। तो यहाँ पे मैंने अच्छा खासा इसको यूज किया और मैं आपको वेट करवाता हूँ इसलिए क्योंकि update जो है अच्छी हो तभी आपको करना जो है चाहिए इसको, अदरवाइज करना नहीं चाहिए। क्यों ऐसा है? क्योंकि देखिए बाद में जाके फोन हीट होगा, कुछ ग्लिचेस आएंगे, प्रॉब्लम आएगा, ऑटो रोटेशन में प्रॉब्लम आएगा, किसी किसी लोगों को आ भी रहा है। तो इस वजह से मैं आपको वेट करवाता हूँ। और अगर आपने वेट अभी तक किया है तो अच्छा ही किया है, क्योंकि आपको इस update के बारे में मैं अच्छी इंफॉर्मेशन जो देने वाला हूं। अभी जो है मेरे फोन की बैटरी आप देख सकते हैं वन परसेंट पे है। कभी भी ऐसा करना नहीं होता है, लेकिन मैं क्यों कर रहा हूं क्योंकि हंड्रेड से जीरो करके मैं जो है आपको यहाँ पे बताना चाहता हूं कि फोन की जो Battery life है वो कितनी निकाल पा रहा है फोन, और heating जो है किस तरीके से यहाँ पे मैनेज की गई है इस वाले update में। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं Battery life के बारे में और heating के बारे में। गाइस अभी आप देख सकते हैं कि मेरे फोन की जो बैटरी है वो वन परसेंट पे, फोन कभी भी डेड हो सकता है। इसलिए फटाफट से मैं आपको iOS 17.5 पे जो मुझे Battery life मिली है वो बता देता हूं सबसे पहले। तो यहाँ पे हम बैटरी के अंदर आ गए, लास्ट टेन डेज में चले जाते हैं। लास्ट चार्ज कब किया गया है? वेंसडे को किया गया है। आज जो है थर्सडे, वेंसडे की रात बारह बजे, यानी कि जब वेंसडे शुरू होता है उस टाइम पे, मतलब ट्यूसडे की रात जब हो जाती है फिर वेंसडे लग जाता है बारह बजे, उस टाइम पे। थोड़ा कंफ्यूजिंग है लेकिन समझ जाओ आप अगर समझदार हो तो। और यहाँ पे देख सकते हैं वेंसडे का जो स्क्रीन एक्टिव टाइम था वो पौने तीन घंटे का था, और आज थर्सडे का जो स्क्रीन एक्टिव टाइम है वो भी ऑलमोस्ट उतना ही है। तो पांच घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मिला है मुझे, लेकिन कितने घंटे मैंने यहाँ पे फोन को इस्तेमाल किया है वो देखिए आप। बारह बजे से जो है बारह बजे तक कितने घंटे हो जाते हैं? चौबीस घंटे हो जाते हैं। चौबीस घंटे के बाद फिर से बारह घंटे यानी कि थर्टी सिक्स आवर्स हो जाते हैं, और थर्टी सिक्स आवर्स के बाद फिर से जो है छह घंटे बीत चुके हैं, यानी कि फोर्टी टू आवर्स का यहाँ पे अमेजिंग मुझे Battery life मिली है। स्टैंड बाय टाइम बोलिए या जो बोलना है बोलिए, और with five hours of screen active time. तो काफी कमाल का यहाँ पे Battery life इस वाले update ने निकाल के दिया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं थर्सडे को मैंने क्या किया गया था, Instagram जो है फोर्टी एट मिनट चलाया था, व्हाट्सएप डेढ़ घंटा, और Twitter और बहुत सारी चीजें, फोन कॉल्स किए मैंने, बहुत कुछ जो है इसमें मैंने किया है, कैमरा भी चलाया है। और वेंसडे को भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे मैंने सिमिलर जो है यूज किया था, यहाँ पे कैमरा थोड़ा ज्यादा इस्तेमाल किया था। तो यहाँ पे आउटस्टैंडिंग जो है Battery life इस वाले update में मुझे मिल रही है। और इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि यहाँ पे heating को एप्पल ने इस वाले update में कंट्रोल कर दिया है। तो अगर heating कंट्रोल हो जाती है तो Battery life आपकी अपने आप इंप्रूव हो जाती है, क्योंकि हीट होता है फोन तो बैटरी जो है गिरना स्टार्ट हो जाती है। तो heating जो है कंट्रोल हो गई है iOS 17.5 पे। और heating के लिए कंसर्न अगर आप थे 7.4.1 पे, जो कि बहुत ही बुरा update था heating के मामले में, तो आप ये वाले update को कर सकते हैं। अब ये जो हीट हो रहा था फोन ज्यादा, इसका रीजन जो है कड़क धूप भी थी, गर्मी भी थी, एक रीजन वो भी था, और दूसरा ये update भी था। बाकी अभी हमारे पास बारिश होना शुरू हो गई है, टेम्परेचर तो ज्यादा ही है थर्टी एट डिग्रीज के आसपास यहाँ पे आप देख सकते हैं, लेकिन बारिश होना शुरू हो गई, थोड़ा सा धूप भी कम हो गई है। बाकी update जो है heating कंट्रोल करने के मामले में जो है बहुत अच्छा है, तो आप डेफिनेटली हीट कंट्रोल करना है अगर आपको अपने फोन की, तो 7.4.1 से 7.5 पे update कर सकते हैं और आपको Battery life भी इसमें अच्छी निकाल के मिलेगी इस update से। अभी Storage के बारे में बात कर लेते हैं गाइस। यहाँ पे Storage से रिलेटेड कंसर्न था मुझे, और यहाँ पे मैं अगर आपको बताऊं तो यहाँ पे जो है update आया था, और update के बाद मैंने काफी कुछ यहाँ पे शूट भी किया है और साथ ही कुछ रील्स वगैरह बनाई थी, वो भी मैंने अपने मैक से इसमें ट्रांसफर किया। तो थोड़ा बहुत जो है आप समझ लीजिए एक जीबी दो जीबी जो है यहाँ पे यूज बढ़ गया होगा मेरा, लेकिन फिर भी साढ़े सात सौ जीबी जो है अवेलेबल फ्री स्पेस दिखा रहा था, और बाद में सीधा फाइव फिफ्टी जीबी पे वो आ गया था। तो ये मुझे जो है बहुत ही अजीब सा लगा। तो एक बार देख लेते हैं सेटिंग जनरल अबाउट में जाते हैं तो यहाँ पे देखिए 580 जीबी के करीब या 581 जीबी के करीब 579 लिखा है, लेकिन दो जीबी में वो कंसिडर करता हूँ जो मैंने यूज किया था। तो यहाँ पे उतना अवेलेबल फ्री स्पेस जो है अब आ चुका है, जो कि अगेन बीस तीस जीबी के करीब बढ़ गया है पहले से। तो मुझे लगता है कि धीरे धीरे यूज करते करते ये वापस जो है जगह पे आ जाएगा। बाकी यहाँ पे हम जाते हैं आईफोन Storage के अंदर और यहाँ पे भी इसको लोड होने दे देते हैं। तो यहाँ पे देख लेते हैं हम कि कोई अदर्स वाला Storage जो है सिस्टम डेटा जिसको एप्पल अभी बोलता है वो ज्यादा है कि नहीं, तो बिल्कुल भी ज्यादा नहीं। देखिए वन पॉइंट जीरो सेवन जीबी और ये एकदम ऑप्टिमम है, मतलब एकदम सही है। इतना जो है अगर रहेगा तो बहुत सही रहता है और आपका फोन जो है परफेक्ट वर्किंग कंडीशन में भी रहता है इसकी वजह से। और ये एक अच्छे update की निशानी भी है कि वन पॉइंट जीरो सेवन जीबी है, तीन जीबी चार जीबी है तो अच्छा है। वैसे फ्लक्चुएटिंग रहता है, अगर ज्यादा भी है तो फिक्र मत कीजिए, लेकिन कम है तो बहुत अच्छी बात है, यानी कि बहुत अच्छे तरीके से आपका फोन ऑप्टिमाइज्ड है। network performance की बात करते हैं, यहाँ पे नया मोडेम update भी आया था और network performance जो है इस वाले update का बहुत अच्छा है, फैंटास्टिक बोल सकता हूं मैं। वाईफाई कॉलिंग भी यूज करा हूं, विदाउट वाईफाई कॉलिंग भी मैंने यूज करके देखा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। डेटा पे भी अच्छे तरीके से काम कर रहा है, फाइव जी भी अच्छे तरीके से चल रहा है, ब्लूटूथ, एयर ड्रॉप, पर्सनल हॉटस्पॉट, इन सभी चीजों के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। इनफैक्ट मैं अपना जो होम पॉड मिनी है उसके ऊपर भी अगर कोई प्ले करूं वीडियो वगैरह या ऑडियो को तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं आ रही है। होम पॉड मिनी अभी फिलहाल एक घर पे, एक ऑफिस में, ऑफिस वाला बंद रखा है मैंने, लेकिन घर वाला जो है वो चालू है। कुछ भी अपना वर्कआउट वगैरह करना है तो उस टाइम पे मैं उस पर लगाता हूँ। और यहाँ पे वन परसेंट होने की वजह से मेरा फोन जो है पूरी तरह से डेड हो गया, थोड़ा सा चार्ज कर लेता हूँ मैं इसको। ओके तो अपना फोन मैंने चार्ज कर लिया है, अभी फिलहाल बाईस परसेंट पे, बीस से नीचे कभी जाने देना नहीं और एटी के ऊपर भी जाने मत देना। उसकी वजह से ही मेरे फोन की बैटरी हेल्थ इतनी फैंटास्टिक मैं रख पाया हूं अभी तक, और उसी की वजह से जो है Battery life भी अच्छी निकल के आती है। इसका मतलब ये नहीं कि हंड्रेड परसेंट हमेशा बैटरी हेल्थ रहेगी या नाइनटी नाइन पे तो नाइनटी नाइन रहेगी, लेकिन जो बैटरी हेल्थ का डिटोरिएशन है वो बहुत ही स्लो होगा और आपकी हेल्थ जो है बैटरी की वो लॉन्ग टाइम तक अच्छी रहेगी। तो यहाँ पे नेटवर्क से रिलेटेड कोई भी दिक्कत नहीं है, आप बिंदास इस मामले में जो है आगे बढ़ के इसको update कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों app crashing की और जनरल परफॉर्मेंस की। देखिए मैंने आपको बेंचमार्क्स वगैरह तो दिखाए थे, उसमें तो कोई प्रॉब्लम था नहीं, कोई परफॉर्मेंस जो है घटा वगैरह नहीं था। और यहाँ पे app crashing जो है इस वाले update में मुझे बिल्कुल भी देखने नहीं मिली, कोई भी ऐप से मुझे दिक्कत नहीं आ रही। अगर आपको आ रही है तो आपको क्या करना चाहिए, आपको सिंपली जाना चाहिए ऐप स्टोर में, और ऐप स्टोर में जाके आप एप्लीकेशंस को टाइम टू टाइम जो है update कर लिया कीजिए, क्योंकि डेवलपर्स जो है पुश करते रहते हैं। देखिए अभी मैंने जिस दिन update आई थी उस दिन किया था, फिर भी अभी जो है यहाँ पे थर्टी फोर ऐप्स के अपडेट्स आ चुके हैं, तो इनको मैं update कर लूंगा ताकि ये ऑप्टिमाइज रहे। लेकिन अगर अच्छे चल रहे हैं ऐप तो नहीं भी करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन करना अच्छा रहता है। बाकी नहीं करेंगे तो सेम आपको जो ऐप का परफॉर्मेंस है वो देखने मिलेगा। अभी देखिए मैं update कर रहा हूँ तो हो सकता है कल को ऐप जो है वो मैल फंक्शन करे, लेकिन update की वजह से app crashing वगैरह नहीं है, ये मैं आपको बता सकता हूं। तो इस मामले में ये update जो है अगेन ग्रीन सिग्नल है मेरी तरफ से। अब बात करते हैं दोस्तों Green Screen Issue के बारे में। Green Screen Issue जो है ये पुराने आईफोन्स, खास करके iPhone 13 सीरीज के अंदर जो है बहुत ज्यादा देखने को मिल रहा है, iPhone 13, 13 pro, 13 pro max, इन फोन्स के अंदर। लेकिन इस वाले update से रिलेटेड कोई स्पेसिफिक ऐसा नहीं बोल सकता मैं कि update करते ही आपको Green Screen Issue आएगा या update करने के बाद नहीं आएगा, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है। इसलिए अगर आपका फोन आउट ऑफ वारंटी है, खास करके iPhone 13 सीरीज का फोन, थोड़ा केयरफुल रहो, और अगर आप बेचने वेचने का सोच रहे हो तो update मत ही करो तो अच्छा रहेगा आपके लिए। बाकी update करना जो है बाकी सभी फोन के लिए सेफ ही है, लेकिन फिर भी कुछ गिने चुने लोग हैं जिनको Green Screen Issue आता है। अब एप्पल अपनी तरफ से सामने से कुछ बोलता नहीं है Green Screen Issue के बारे में, तो मैं क्या आपको इन्फॉर्मेशन दूं इसके बारे में एडिशनल। बाकी जिन फोन के ऊपर मैंने update को इंस्टॉल किया है, ये वाले update पे मैंने अपने फोन को अपग्रेड कर लिया है, वो update की वजह से जो है उन फोन के ऊपर कोई भी Green Screen Issue नहीं आया, इतना मैं आपको बोल सकता हूँ। अभी यहाँ पे मुद्दे की बात करते हैं दोस्तों iOS 17.5 पे आपको फोन को update करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। देखिए मैं आपको बताता हूँ, बहुत ही सिंपल है। नेटवर्क का आपको कोई प्रॉब्लम इसमें आना नहीं चाहिए, अगर आता है तो नेटवर्क सेटिंग जो है वो आप रीसेट कर सकते हैं। बैटरी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम इसमें आना नहीं चाहिए क्योंकि heating इसमें बहुत ज्यादा कंट्रोल्ड है। अब अगर आप साइट वर्क करते हो, बहुत ज्यादा धूप में खड़े रहते हो और वहां पे फोन का कैमरा वगैरह यूज करते हो तो फोन तो गर्म होने वाला है, हर फोन होता है और आईफोन स्पेशली ज्यादा गर्म होते हैं ऐसे सिचुएशन में, तो इस बात का ध्यान रखना। बाकी रेगुलर जो आप यूज करते थे उसमें जितना हीट होता था फोन उसके मुकाबले हीट कम होगा, Battery life आपको ज्यादा देखने मिलेगी इस update की वजह से। ये मेरा एक्सपीरियंस रहा है। App crashing वगैरह की आपको दिक्कत नहीं आएगी और सारी चीजें ऑलमोस्ट जो है सही काम कर रही है। लेकिन इस update में कुछ ना कुछ बग्स होंगे। जैसे मुझे एक पर्टिकुलर बग देखने मिला था, वो है Storage रिलेटेड बग। तो आप में से बहुत लोगों ने कमेंट करके बताया कि Storage हमारी बढ़ गई है, बढ़ गई है तो अच्छी बात है, लेकिन घट गई है तो एक बात का ध्यान रखना, इस टाइप के छोटे मोटे बग जो है अपडेट्स के अंदर आते हैं और इस update में भी phone to phone, model to model, person to person भी डिपेंड करेगा कि आपको कैसा बग देखने मिल रहा है। तो ऐसा नहीं बोल सकते कि update परफेक्ट है, कोई update परफेक्ट होता नहीं है, लेकिन ये update अच्छा update है और 17.4.1 के मुकाबले मुझे ये update बेटर लग भी रहा है। WatchOS 10.5 भी एप्पल ने इसके साथ जो है पुश किया था और WatchOS जो है इसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही, कोई दिक्कत नहीं आ रही, सब चीजें सही से काम कर रही है। जो कुछ छोटे मोटे नए फीचर्स इस update में आए थे, चाहे वो WatchOS हो चाहे वो iOS हो, वो भी सही से काम कर रहे हैं। और प्राइड वॉलपेपर तो मैंने लगाया नहीं है और लगाने वाला भी नहीं हूं। तो यही दिखानी दोस्तों iOS 17.5 की आपने update किया नहीं किया, करने वाले नहीं करने वाले, जो भी आप सोचते हैं मुझे कमेंट लिख के जरूर बताइए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपका वीडियो पसंद आएगा, पसंद वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.